इटावा जनपद में लगातार इटावा के वरिष्क पुलीस अधिक्षक संतोस कुमार मिस्रा द्वारा जनपद को अपराद मुक्त बनाने के लिए तरह तरह के अभियान चलाए जा रहे हैं इसी अभियान के तहद बसरेहर पुलीस को एक बड़ी सफलता मिली 19 साल से फरार 25,000 के इनामी बदमाशों को गिरपतार किया पकड़े गए वांचित अपरादी पर 2001 में बिजली की तारों की चोरी का आरोप था और जब से ही यह आरोपी फरार चल रहा था जिसकी धर पकड़ करने के लिए पुलीस को सुचना मिली पर थाना चौराय पर बांचित अपरादी खुले आम घूम रहे हैं जिसके बाद बसरेहर पुलीस ने मौके पर पहुचकर घेरावंदी करते हुए 25,000 से बांचित अपरादी को गिरपतार किया पुलीस को लगतार बांचित अपरादी को चकमा देकर खरार हो जाता था लेकिन यहाँ अपरादी पुलीस के हत्ते चट गया बसरेहर पुलीस की इस बड़ी काम्याभी को देखते हुए इटावा की बरिष्ट पुलीस अधिक्षक ने पुलीस को बधाई दी जनपद इटावा में जो अपराद हम अपरादियों के खिलाफ जो लगतारा ध्यान चलाए जा रहा है उसी के तहट थाना बसरेहर को बड़ी सपलता हाथ लगी है वर्ष 2001 यानि पिछले 19 साल से वांचित और रिवाडेड पुरसकार घोशित जो अपरादी है उसको आज जो है गिरफतार किया गया है ये अपरादी पिछले 19 साल से कानून से ये बच रहे थे लेकिन पिछली क्राइम मीटिंग में जितने भी इनामी थे वांचित थे उनको दुबारा रिव्यू किया गया था और पिछले एक हपते से लगतार मैनवल और सवलांस के अधार पे लगतार कारे किया जा रहा था और इस काम के बाद में आज जो ये अपरादी है इनाम सिंग, पुत्र बलवन सिंग, ठाना बसरेहर के 19 साल पुराने मुकदमे में आज इनको गिरफतार किया गया है ये 25 हजार के इनामी जो है इनको गिरफतार करने वाली जो हमारी टीम है उनको भी पुरस्कित किया जा रहा है और आपके माध्यम से मैं से देना चाहूंगा कि जनपत इटावा में लगतार ऐसे अपरादी जो पुराने रहे हो चाहे नए हों के खिलाफ लगतार अभियान चलता रहेगा और चाहे कितना भी पुराना अपरादी हो उसको धूड़के पगड़के उनको जेल भीजा जाएगा ये जो मुकदमा था 2001 में ये चोरी का परियास का मुकदमा था उसके साथ में एक दो मुकदमे इन पे और भी थे लेकिन पिछले 19 साल से लगतार ये कानून से ये बच रहे थे ये इनको खिलाफ बाकी करवाई भी वर्ष 2001 में हुई थी लेकिन आज तक ये बकड़े नहीं गए थे इनको पकड़ा गया है इनके कई लीड समय मिले थे मैनवल और सब्लांस के अधार पे कारवाई की गई और आज जो है जनपत इटावा में होने का ऐसा अमारे मुक्वीर और इंटेलिजन्स हमें प्राप्त हुआ और फाइनली इनको जाके आज जनपत इटावा से इनको पकड़ा गया इस टाइम यह क्या कर पड़े यह इसमें कई ऐसी इनफोर्मेशन है जिसकी जानकारी आमारे पास में है और जैसे मैंने बताया मैनवल और स अगहों पर यह इनके जो चीज़े इनकी निकल के आ रही थी इनकी मूव्मेंट को हमने डवलप किया मैनवल और सबलांस के अधार पर इनको डवलप किया और फाइनली आज हमारी थाना बस रहे है टीम ने इनको फाइनली यहां से इनको गिरफतार किया